आपको भगवान के दर्शन जहां आपके भावना और प्रेम उमड़ा वहाई दर्शन हो जाएंगे पेडों में, पंचियों में, पशों में, नरों में, बानरों में, बच्चों में, बूडों में, जवानों में प्रेम की भी ना काम नहीं चलता प्रेम नहीं इसलिए तो फोजबाटे गड़ें सारे संसार के एक देश दूसरे देश से डरा हुआ है प्रेम नहीं प्रेम नहीं इसलिए तो एक भाई भूका मरता है और दूसरा राज मेलों में बैठा है प्रेम नहीं, प्रेम के बिना कोट का चरी है, ने क्या जो रत है इनकी, प्रेम हो तो कोट का चरी हो, क्या जो रत है, प्रेम नहीं इसलिए, केस होते हैं, मर्डर केस होते हैं, रेप केस होते हैं, ढाके डलते हैं, कोट का चरी होते हैं, पुलिस, पाउज, भाटे, सब बंदो अबस्त होते हैं प्रेम नहीं प्रेम के प्रेम के हिरदय में जिनके हिरदय में प्रेम होता है वह सारे गुण बिद्धमान हो जाते हैं और परमेशन वहाई प्रगट होते हैं जा प्रेम होता है उससे पहले नहीं इसलिए किसी मान शायर ने काया कि जर्रे जर्रे में है जहां कि भगवान की लेकिन किसी आँख वाले ने इसकी पहचान की आँख तो नहीं चाहिए कोई ज्ञान चक्षू कोई अनुभव का चक्षू होना चाहिए रिलाइजिशन होना चाहिए और रिलाइजिशन सत्वगुन से नीचे नहीं प्राप्त होता जो रिलाइजिशन की उस फूल की खुश्वू को पहचानने और जानने वाला वो ही सक्स होता है जिसके इर्दे में प्रेम होता है एक मैंने सुना है किसी संत महात्मा जी के मूँ से एक माली एक बाग के अंदर नाच रहा था खिले हुए फूलों को देख करके क्योंकि माली नहीं उनको बोया था सीचा था सुधारा था כ्यारियों को बाग को जो फूल खिले तो नाच रहा था अकेला मस्त एक सुनार भी वाकिंग करने उस पार्क में चला गया उसने बोला अरे भाई नाच क्यों रहा तुमको भूलो देखते नहीं ये फूल साक्षाद भगवान के जैसे दर्शन हो रहे है बगीचा महक रहा है तो मुझे मैं नाचनी तो क्या करूँ मुझे बहुत आनंद आ रहा है आनंद भगवान का रूप ध्यान रखिए सच्चा आनंद सुनार ने पूछा मुझे बतलाओ तो सही इन फूलों में है क्या कहां है भगवान इन में कहां है आनंद इन में तो उसने तोड़ तोड़ के कली कली अलग कर दी एक फूल को सुनार ने बोलो मुझे तो इन में कुछ नजर नहीं आ रहा है तो सुनार को फूलों में खुश्वू या आनंद का या प्रेम की खुश्वू कैसे आए सुनार के इर्दे में मन मस्तिस्क में तो सोना ही सोना है वो कसोटी पे जब तक नहीं कसले उसको कैस सोने को भी वो रिजेक्ट कर देगा जब तक प्रूफ नहीं करे कसोटी नहीं उसके लिए तो माली की आँक चाहिए माली का एरदे चाहिए जिस माली ने उन बीजों को बोया अंकुर निकले, सीचा पौदे बड़े हुए और उमें नाना प्रकार के फूल निकलने लगे और फूलों से खुशू महग गया पूरा पाग तो माली नासता है माली ने जो अनबव किया वो सुनार कभी स्वपने भी नहीं कर सकता सतोगुन के अंदर अनबव उस परमात्मा का जलकता है रजोगुन तमोगुन में नहीं रजोगुन में संसार का अनबव जलक सकता है तमोगुण में वो भी नीचे लगता है, नामी तमोगुणे, तम यानी अंदकार, जो अंदकार में ही जी रहा है, जो अंदा होके अपनी जीवन को जी रहा है, अंदों को आखें दी, जी ससने, ऐसे ही अंदों को आखें दी थी, यह मैं सोचो कोई आख फूट गई थी और उसको आख प्रदान कर दी, नहीं, ऐसे महापुरुष, ऐसे जिनको भगवान का उतार कहा है, यह ऐसे चमतकार नहीं दी कहाते हैं, छोटे मोटे, यह तो पूरे समाज को लाभानुईत करने आते ह उनको आखें दी थी जिसूस ने, मुर्दों को जिन्दा किया था, जो जिन्दगी को मुर्दे के समाज जीते हैं, बीमारों को स्वस्त किया था, जिनके मन, बुध्धी, एहंकार बीमार हैं, जो इस जीवन को बीमारों की तरह खायलों की तरह जीते हैं बीमार जैसे बीमारी हो गई हो, रोग लग गया हो बुद्धी में जंक लग गई हो, बिचारों में पाला पड़ गया हो ऐसे चीते हैं बीमारों करके उन बीमारों को स्वस्थ किया तंद्रस्थ किया जैस चैतन महापुरुभी जी ने नचाया चैतन महापुरुभी जी डाकूँ को नचाया चोरों को नचाया जिनके पाउं कभी नाचना सीखे ही नहीं उनको नचाया सोतों को जगाया कोई भी महापुर्स सोतों को जगा ने आता है अंदों को आखे देता है बहरों को कान देता है कि सुनो कैसी ध्वने आ रही है उस परमात्मा की मुरली बज रही है मुरली की ध्वन सुनो इन हवाओं के मैद्यम से सरवत्र संगीत बद्ध है सारा बिश्व जरा सुनो उसके पवितर नामों को सुनो उन में कितना रस है उनका पान करो हरे राम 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 हरे राम इसका पान करो गुरृनानक देवजी ने भी वोई सरवन शक्ति दी सुनने की शक्ति दी बैरों को कान दी अंदों को आँके दी बीमारों को स्वस्थ किया और जो सोये वहे उनको जगाया, जो सो रहे थे, सोते सोते जिन्दगी जीते हैं, उनको होश ही नहीं है, सोते आदमी को कुछ होश होता है सोये वहे आदमी के उपर, चाहे मच्छर काटे हैं या साप निकल जाए उपर से, उसको पता ही नहीं है कोवरा निकल रहा है सरीर के उपर से सोय हुए आद्मी को पता नहीं है घर में आग लग रही है उसको पता नहीं चलता क्यों और सोय पड़ा है खड़ाट इमार रहा है लिए कोई जगाने वाला चाहिए कि अरे मूर खड़ा हो घर में आग लगी हुई है, भार निकल भाग के संतों नहीं यही कहा कि संसार दावा नल लिड लो कहा यह संसार में दावा नल लगी हुई है दावाग नहीं लेकिन जो मूर्चित पड़े हैं सोये पड़ें, उनको कैसे मालूम चले कि दाव, वो कहेंगे दावा ने, दावा आग लिका है, अरे, मदिरा ले हैं, बैश्या ले हैं, कसीनो हैं, कार हमारे पास है, हम प्रमन कर सकते हैं, धन है, पैसा है, किदर आग लग लग रही है भाई? हमारा सेफ डिफोजिट है, बैंक में, बैंक बैलेंस है, स्वीज बैंक में खाते हैं, किदर आग लग लग रही है, हमको तो नहीं नज़ा दा, ये बेकार की बात मत करो, नहीं, जिन्होंने रिलाइज किया इस अगनी को, उन्होंने कहा, कि संसार दावा नल है, संसार दावा नलली धेलो का, त्रानाय कारुन्य घना घनत्वं, ताप्तष्य कल्यान गुनार्न वश्या, बंदे गुरो श्री चर्नार विंदं। जिन्होंने जाना, उन्होंने कहा, बुद्ध ने जाना, बतलाया, मावीर ने जाना, बतलाया, गुर्नानक देव ने जाना, बतलाया, चैतन महापुरुई ने जाना, बतलाया, भक्ति बिनोठ ठाकुर ने जाना, बतलाया, प्रभुपाजी महराज ने जाना, बतलाया, रा नब बतलाया जिन्होंने अनुभाव किया उन्होंने बतलाया समाज को कि दावा नल है निकलो यहां से का फसे हुए हो का ये भोग विलास्व में उत्रे हुए हो नहीं हमको यूटर लेना चाहिए समाज बहुत विक्षिप्त दशा में है बहभीत है एक से दूसरा बहभीत है देखिए जड़ा पड़ोसियों कोई एक पड़ोसी दूसरे से बहभीत है चोर पुलिस वाले से बहभीत है पुलिस वाला चोर से बहभीत है पाकिस्तान इंडिया से बहभीत है इंडिया पाकिस्तान से बहभीत है अमेरिका, रसिया, जर्म, लंडन, कोरिया, साउथ कोरिया, नौर्थ कोरिया, चापान, चाइना एक दूसरे से बहबीत है, पूरा समाज बहबीत है, एक ब्यक्ति दूसरे ब्यक्ति से बहबीत है एक जानवर दूसरे जानवर से बहबीत है लेकिन मनुश्य से सारा बिश्व बहबीत है तो मनुश्य की दशा गलत है मनुश्य जिस डाइरेक्शन में जा रहा है वो बिल्कुल गलत है तो यूटर्न ले सकता है आज भी यूटर्न ले सकता है सुख पाएगा सुख ही होगा निरोगी होगा जागेगा सोये से बचेगा दावानल से आयो सत्व बल आरोग्या सुख प्रीती विवर्दना तो प्रेम से अपना घट बरेगा यूटर ले लेगा तभी दिशा परिवर्तन करने से और कोई जरिया नहीं है सुख के लिए डोलत रहे हम कभी लंडन से इंगलेंड इंगलेंड से अमेरिका सुख प्राप्त करने लिए मिलेगा नहीं थोड़ी देर के लिए क्षणिक सुख को सुख माल ले कि आइस क्रीम खा रहे हैं या कार में गुम रहे हैं या एरोपलेन में उड़ रहे हैं ये क्षणिक सुख इसको सुख नहीं कहा शास्त्रों ने आइस क्रीम के सुख को सुख नहीं कहा क्योंकि इस सुख के पीछे दुख खड़ा है वो चाया पढ़ रही है तुमारे उपर ल भर लिए उसके पीछे बड़ा दुख भैंकर दुख खड़ा है यह जो चट खा रहे हैं पी रहे हैं मदिरा क्या मदिरा के पीछे दुख नहीं कड़ा मदिरा पीने से ब्रेन नश्ट हो जाता है वैग्यानिक प्रूफ है तो ब्रेन ही नश्ट हो गया तो आपका क्या हाल होगा बगवान सुरी कृष्ण कहते हैं कि बुद्धी नासो प्रणश्टी जिस व्यक्ति की बुद्धी नश्ट हो जाती है उसका तो पतन निश्ट चिता है तो वो तो आप देख सकते है आपकी बुद्धी और मन ही बिक्ष तो आपको कौन इस जीवन में सफल व्यक्ति कहेगा आहर फाउंडिशन है आपके जीवन का आपके सुख का आयू का बल का आहर को सुधारना चाहिए बल भी मनो बल है आतम बल है शारीरिक बल है ये तीनों प्रकार के बल आहर पर डिपेंड करते हैं आहार शुद्धी सत्वशुद्व जिस ब्यक्ति का आहार शुद्ध होता है उसकी उसका अन्ते करण शुद्ध होता है आहार से और कोई जरिया नहीं है आहार ही बिगड़ा हुआ है विख्षिप्ट है वोयलेंटीव है, हिंसक आहर करते हैं प्रकर्थी के विरुद्ध जो आहर ग्रेंड करते हैं उससे तो विनाशी होता है समास का, सभी का नहीं गव का, या बैल का, या भैंस का, या हाती का गोडे का, आहर घास है वो घास में खुश रह सकते हैं, सुष्ट रह सकते हैं, बलिष्ट रह सकते हैं, बुद्धी इस्थिर रह सकती है भाई दूसरे तुम आहार करवाओगे, तो वो बेकार हो जाएंगे लोग गोडे को भी जोड़े दस्तिमांस खिलाते हैं, रेस में बगाने के लिए वो गोडे गोडे नहीं रहे, वो तो अपनी जैसे ही बना लिये उन्होंने अध कच्रे कर दिये, ना इदर के रहे ना उदर के उससे अच्छे तो जबी थे, जो घास खाते थे तभी उनमें शक्ति थी, सोच समझ थी, दोड़ने की सब परकार से बल था लेकिन मनुष्य के संपर्ग में आके, जो भी जानवर आएगा, वो भी बिगड़ जाएगा क्योंकि मनुष्य बिगड़ा हुआ है, मनुष्य प्रकरती के खिलाप चलता है लाव अफ नेचर नहीं मानता तो इतार्तम अगर प्रकरती के साथ नहीं है हमारा, तो हम दुख ही होंगे, और क्या होगा आयो सत्तो बलारोग्य सुक प्रिती विवर्दना, रश्याह इसनिक्दाह, इस्थिरा हिर्ध्या, आहारा सात्विक प्रिया ये सात्विक प्रिया, ये सात्विक आदमी के प्रिय भोज़ने इसनिक दचिकने, घी, दूद, मलाई, मककन, इस्थिरा जो बुद्धी को, मन को, वीरिये को इस्थिर रख सकें चलाएमान, बुद्धी वाले को देखिए बंदर से भी नीचे गिर जाता है इस्तिती में जिसका मन बुद्धी चलाय माने वीरिय चलाय मान होता है तो किदर भी यू बहाता है भूग बिलासों में चला जाता है यह सब इस्तिर होनी चाहिए तो इस्थिर तभी रहेंगे जम हम आहार इस्थिर आहार करेंगे हमारा डवलोप्मेंट इस्थिर रखने वाले आहार से होगा और वो सतोगुणी आहार है भगवान कहते है इर्दे को खुश करने वाले आहार इसनिक दहा चिक ने रश्या रश्युक्त रशीले रश कहते हैं जूस को जूस वाले रशीले गन्य का रश है औरेंज का रश है आम रश है अंगुर का रश है औरेंज इत्यादी अनेक रश है एक नहीं अनार का रश है शराप के लिए नहीं कहा जा रहा, कि शराप सत्यूगुनी है कि ये भी तो अंगुर की बेटी है, नहीं, ये सडा हुआ अंगुर है सडी दशा में गया हुआ तो तमोगुने said, इसलिए शराप को तमोगुन बोला है अंदकार में ले जाती है तो शराब अंदकार का मतलब यह नहीं कि आपको सूरिये से उजाले से दूर कर दे कि हमने तो टूब लाइट जला रखी है सारा शेर जगमगार आए दिन के प्रकाश में रह रहे हैं काम अंदेरे में अंदकार में बुद्धी बनाती है अंदकार में विचारों में दोड़ाती है जूटी दुनिया में जीना सिकाती है हिंसा बढ़काने वाला आहार है डराने वाला आहार है नियत खराब करने वाला आहार है शराप पी के आदमी अपने को भूल जाता है पिर दूसरे को क्या पहचानेगा